कोरोना के बूस्टर डोज की खुराक फिलहाल दुर्ग जिले के सरकारी अस्पतालों में उपलब्ध नहीं है और प्राप्त जानकारी के अनुसार पूरे प्रदेश में भी नहीं है, जिसकी वजह से प्रदेश के युवाओं को अब कई प्रकार के दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।
भाजयुमो जिला भिलाई के शासकीय स्वाध्याय मंडल प्रमुख के पारिवारिक व्यक्ति की नौकरी एक कंपनी में तय हुई, जहाँ उनसे उनके कोरोना वैक्सीन की बूस्टर डोज लगे होने का प्रमाण पत्र मांगा गया, जिस पर उन्होंने एक दो दिन में प्रपत्र उपलब्ध कराने की बातें कही और फिर लग गए बूस्टर डोज लगाने की जद्दोजहद में। तब जाकर पता चला कि किसी भी सरकारी अस्पताल में कोरोना का बूस्टर डोज उपलब्ध नहीं है। इसकी लिखित शिकायत पीड़ित ने जिला कलेक्टर को सौंपी है। इस पर दुर्ग जिला चिकित्सालय के सीएमएचओ जेपी मेश्राम से चर्चा करने पर उन्होंने जिले में वैक्सीन की सप्लाई नहीं होने का हवाला दिया, तो वहीं भाजयुमो भिलाई जिला शासकीय स्वाध्याय मंडल प्रमुख ने इसके लिए प्रदेश की सरकार को कोसा और जानकारी दी कि किसी कांग्रेसी नेता के घर पर जाकर उन्होंने बूस्टर वैक्सीन लगवाया और प्राप्त सर्टिफिकेट को नौकरी देने वाली कंपनी को जमा किया है। यह कैसी विडंबना है कि आम जनमानस बूस्टर डोज के लिए दर दर भटक रहा है, किसी कांग्रेसी नेता से संपर्क करे तो उसके घर पर यह बूस्टर डोज उपलब्ध है।
निरंतर हमारे युवा मोर्चा वाले जितने भी सरकारी हॉस्पिटल हैं उनका दौरा कर रहे हैं, क्योंकि कई लोगों के माध्यम से हमें शिकायत प्राप्त हुआ है कि बूस्टर डोज नहीं लग रहा है। तो हम लोगों ने राज बहादुर शास्त्री हॉस्पिटल, शासकीय हॉस्पिटल दुर्ग में हम लोगों ने गया था और वहाँ पर वहाँ पर जैसे भी लोग पहुँच रहे हैं सब निराश होकर वापस जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ बूस्टर डोज है ही नहीं बोलते हैं। इस चीज़ को हमने एक आवेदन रूप से बना के जिला कलेक्टर महोदय से हमने बातचीत किया, दिया। तो जिला के कलेक्टर के जो इंचार्ज है मेसराम सर, उनके उनके फ़ोन के माध्यम से बातचीत हो, वो कहते हैं कि हमारे पास डोज ही नहीं है करके। और इस इस कारणवश कई युवाओं को अपनी नौकरी से अवंचित हो जा रहे हैं। वो अपने से मतलब मैंडेटेड है कि थर्ड बूस्टर डोज लगवाना ज़रूरी है तभी आपको नौकरी मिलेगा करके, तो इस चीज़ से वो पीछे हो जा रहे हैं। तो हम राज्य सरकार से निवेदन करते हैं कि जल्द से जल्द बूस्टर डोज को प्रदान करें ताकि सब युवाओं को जितने भी लोग बचे हुए हैं बूस्टर डोज थर्ड डोज लगाने के, वे सब लगा सकें। मुझे लगता है कि राज्य सरकार अपने ही पार्टी के जय जयकार करने में लगी हुई है। कई देख सकते हैं कि कई दिनों से एक चीज़ को हम देख रहे हैं, राज्य सरकार के आला नेता लोग जो हैं वो कभी जम्मू कश्मीर जाते हैं तो कभी अपने ही पार्टियों में मगन रहते हैं। उनके जनता से, जनता के बारे में उनको कोई फिक्र नहीं है। से शासन के हॉस्पिटलों में डोज नहीं है, मगर आप यही चीज़ को अगर कांग्रेसी नेता पार्षद लोग यहाँ जाएंगे तो वहाँ पर ही बूस्टर डोज लग जा रहा है। तो क्या इन लोग को अलग से आ रहा है? ये सब प्रश्न का विषय है। हम ये चाह रहे हैं कि राज्य सरकार इस चीज़ को अपने संज्ञान में ले और जल्द से जल्द बूस्टर डोज को उपलब्ध करवाए और जनता के जान से ना खेले।
भाजयुमो भिलाई जिला शासकीय स्वाध्याय मंडल प्रमुख ने प्रदेश सरकार से करबद्ध निवेदन किया है कि दुर्ग जिले सहित पूरे प्रदेश भर में वैक्सीन उपलब्ध कराएं, जिससे युवाओं को हो रही विभिन्न प्रकार की दिक्कतों को समाप्त किया जा सके। ग्रैंड एशियन न्यूज के लिए भिलाई से संतोष शर्मा की रिपोर्ट।